हलो फ्रेंड्स वल्कम टू माई चैनल जीओ जीओ जीओन आप सभी का मेरे चैनल जीओ जीओन पर हार दिख स्वागित है मैलाओं की बाई बीट पर चिप किलिके गिरने का क्या मतलब होता है जी हाँ आज का वीडियो बहुत ही खास है अगर अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब न किया हो तो इसे अभी सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें दोस्तों पौराडिक शास्त्रों एवं धार्मिक क्रंथों में कई ऐसे संकेतों के बारे में बताया गया है जिसके द्वारा हम अपने भविश्य में होने वाली शुब और अशुब घटनाओं के बारे में पहले से ही जान सकते हैं परशुपक्षी और कई जीवजन्तु अपने कुछ क्रिया कलापों द्वारा भविश्य में होने वाली शुब और अशुब घटनाओं से हमें अवगत कराते रहते हैं इनी जीवजन्तियों में एक है छिपकली जी हाँ सभी घरों में समान रुप से पाई जाने वाली शिपकली भविश्य में होने वाली कई घटनाओं से हमें संकीत द्वारा अवगत कराती रहती है दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आप सभी को महिलाओं की पीट पर शिपकली के गिरने का मतलब बताऊंगी तो आए जानते हैं कि यदि किसी महिला के पीट पर शिपकली गिरती है तो इसका क्या मतलब होता है दोस्तों शकुन सास्त्र के अनुसार यदि किसी महिला के पीट के बाई भाग पर शिपकली गिरती है तो यह अत्यनत शुबसंकेत माना जाता है ऐसा माना जाता है कि निकल भविश में आपको कोई खुशी की खबर प्राप्त हो सकती है साथी साथ आने वाले दिनों में आपके जीवन में सुख, सम्रद्धी और शान्ती में बढ़ोत्री हो सकती है दोस्तों यदि किसी महिला के पीट के बाए भाग पर शिपकली गिरती है तो जल्दी आपको मान सम्मान की प्राप्ती भी हो सकती है दोस्तों आई जानते हैं विज्ञान के नुसार मनुष के अंगों पर शिपकली के गिरने का क्या मतलब होता है विज्ञान के अनुसार मनुष्य के अंगों पर छिपकली का गिरना एक आम प्रक्रिया के अंतरगत माना गया है परंतियोधी वैज्ञान दिश्टकून की बात करें तो छिपकली एक जहरीला जीव माना गया है और यह जब किसी के शरीर पर गिरती है तो अपने शरीर से चिपचिपा परदार छोड़ती है जो कि मनुष के आँख नाक और मुँ में जाने पर वेक्ति को किसी प्रकार का नुकसान पहुचा सकती है तो हो सके तो छिपकली से दूर रहने का प्रयास अवश्य करना चाहिए क कारण कुछ भी हो सभी की अपनी अलग-अलग मानताय मानी गई है विज्ञान की माने तो मनुष के अंगों पर छिपकली का गिरना एक आम प्रक्रिया के अंतरगत माना गया है परंतिदी शास्त्रों की माने तो छिपकली के क्रिया कलाब कई गूर रह से चिपाई हुए हैं दोस्तों आशा करते हूं कि आज की दीगई जानकारियां आपको बहुत अच्छी लगी होंगी अगर आज का वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो क्रपया मेरा चैनल सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें धन्यवाद